सतना में एक की युवक को अगवा कर उसकी बेदम पिटाई करके वीडियो बनाया जाने का मामला सामने आया है बता जा रहा है कि बकाया रकम मांगने से भड़ के आरूपियों ने युवक को अगवा कर बेरहमी से पीटा और फिर निर्वस्तर कर उसका वीडियो भी बना लिया ये घटना सामने आने पर कोलगवा पुलिस ने आरूपियों के खिलाप अपराद दर्जकर गिरफतारी के प्रयास शुरू कर दी है पुलिस ने बताए कि 19 वर्षिय प्रित्विराज दाहिया डीजे का काम करता है बीते नोजुलाई को उसने अभिशेक दाहिया निवासी नई बस्ती के घर डीजे लगाया था जिसका किराया 19,000 रुपे तै हुआ था मगर उसे सिर्फ 4,000 रुपे दे कर शेश रकम बाद में चुकाने की बात कही गए यही बकाय मांगने के लिए प्रित्विराज ने कई बार अभिशेक से संपर्क किया मगर आरुपी हर बार गाली गलोच पर उतारू हो जाता था इतना ही नहीं आए दिन के तगादे से आवेश में आकर आरुपी अभिशेक ने दोस्त शिब्बू बढखेरा प्रिंस दाहिया और अमन चौधरी के साथ मिलकर डीजे संचालक की पिटाई का प्लान बना लिया आरुपीों की योजना से अंजान प्रित्विराज अपने दोस्त रोहित केवट के साथ इसकूटी से रामवन चला गया मगर वापसी में गडेशा के पास आरुपी अभिशेक और शिब्बू ने पीछे से डंडा मार कर इसकूटी समेथ दोनों दोस्तों को नीचे किरा दिया और मारपीत करने लगे कुछ दिर बाद आरुपी उसे बाइक पर लाद कर नीमी ले गए जहां निर्वस्तर कर लाठी डंडों से बुरी तरह से पिटाए की जिससे वो बेसुध हो गया बेहुशी के हालत में आरुपी उसे गाड़ा के पास फेक कर भाग गये बताये गया कि युवक्का एक रिष्टेदार जब सीमेंट फैक्टरी में ड्यूटी के लिए आ रहा था जिसने उसे बेहुशी की हालत में पड़े देखा तो घर वालों को सूचना देकर नीजी वाहन से अस्पताल पहुचाया और पुलिस को भी सूचना दी रात्मी कुपचार के बाद हालत में सुधार होने पर पुल्गम अथाने के पुलिस कर्मी ने पृत्वी राज का बयान दर्ज किया जिसमें उसने आठ ज़ार रुपे नकदी और मोबाइल छीनने का भी खुला सकिया पीडित के बयान पर आरूपियों के कलाप अपराद पंजी बद कर तलाश शुरू कर दी गई है आमान चौट ही और यह सब वीडियो बनाए है फिर मजब योच हो गया मेरे के लिए जाद छोड़ दिया है मेरा पैसा मोबाइल सब्यों नहीं है पाट जार पैसा भी था क्या नाम है तुमादा प्रत्वीराज दालिया